तो मेरे लिए तो मारने का कुछ बदला नहीं क्योंकि आदी के तो एंट्री लाड़ाई से होई थी और मैं तो फुल एक्षिन हीरो के तरह से मुझे प्रजेंट किया गया और आज जो है वो एक नेता जी है वो ज़रा सीक्रेट करेक्टर है तो वो जो है वो कुछ हमको रीवील होता है कि उन्होंने किड्नापिंग करके रखी है हमारे घरवालोंगी और वहां बचाने आते हैं तो आते हैं तो वो अपने डालोग में कहते हैं कि अब यह कैसे कि अब आस्मान फाल के आएंगे जमीन को फाल के उपने के हम ड्रम से आते हैं तो हमारी बहुत ही ड्रमाटिक एंट्री का यह किसका आइडिया मैं पूछ जोटे रहते हैं कोई भी एक्टर को सक्सेफफुल बनाने के लिए क्लिए के बहुत बड़ा हात हुता है तो वो लो हमाज आ यह थी आता एक ज़रे में थे को मलेरा है आठ्चा है तो मानव जो है। मैरी दिमांग के मारता है लेकिन वू इसलिए कि एक बार में निकल गया मैं दूश्मुन को मार रह हूं और तो वो फाई है अश्को निकलने का एक अपने आद जद्दो जयते, वो अपने आपकी दुश्मन ही है, जो मुझे उससे निकालनी होती है, तो उसको पूरा निकालना और उसके बाद वो निकल के कहता है कि यार मैंने सब को मार डाया है, पर अलोड़ी सब मरें हैं, तो उनके साथ जो है, वो मेरी अलग से कुछ है, तो कानी देखने के बाद आपको बाता चलेगा कि क्यों हुई है, नेता जी ने, क्लू तो मतलब हमको भी ये आज के दिन ही पता चला कि ये लोग अच्छली कर क्या रहें, और कोई एक हमको धो धोका दिया गया था, वो धोका जो है, वो यहां के खुला है कि ये क्या था, और जितने घर परिवार ओले लोग हैं जो की फैमिली बांडिंग में और यह होता नहीं कि चलो बहुत सी घर जाकर रह लेते हैं, यह कर लेते हैं, उनको ये एपिसोड देखना बहुत जरूरी है क्योंकि इस एपिसोड में बहुत सारी खास बाते सामने आएंगी मार तो आप में सब्कुल दिया है, तो बचा पाएंगे अपनी सामने को रहा है क्या है, बचाओंगा नहीं तो शो को कैसे बचाओंगा, फैमिली बचे की तो ही तो शो बचेगा, नहीं नहीं, कहने का मतलब यह है कि हमार तो रिस्पॉंसिबिल्टी और मुंबई पुलिस ह